नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे स्ट्रीट साइड वाला जो होता है आलू टिकिया चाट, जो कि चाट का नाम सुनते ही सबों के मुँह में पानी आ जाता है। तो देखिए आज घर पे ही बनाएँगे और बहुत सिंपल वे में हमारा चाट। तो ये सफ़ेद मटर है जो कि रात भर पानी में सोक करने के लिए हमने रख दिया है और इसे साफ़ करके अब इसे हमें करना है, उबालना है। अच्छी तरह से पकाना है तो हम सबसे पहले प्रेशर कुकर लेंगे। और प्रेशर कुकर में ये हमारा जो सफ़ेद मटर है, इसे हम डाल देंगे और साथ में चार आलू भी डालेंगे छोटे साइज़ का ही, क्योंकि इसमें आलू डालेंगे तभी ना हमारा ये जो बहुत ही अच्छा टेस्टी सा चाट बन के तैयार होगा और हमारा जो मटर है वो गाढ़ा भी होगा। तो आलू भी डाल देंगे साथ में, एक तेज़पत्ता डाल देंगे। और क्या करना है हमें, प्याज है तो यहाँ हम दो तीन प्याज डाल देंगे। तो प्याज डालने के बाद इसमें हरी मिर्च जो लाल हो जाती है ना वो वाली है दो, और थोड़े से गरम मसाला है, खड़ा गरम मसाला वो डाल देंगे। टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे हल्का, और इसको नमक के साथ हम थोड़ा सा हल्दी भी डालेंगे आधा छोटा चम्मच। और मटर को गलाने के लिए क्या करेंगे हम, ये मीठा सोडा जो होता है वो दो पिंच डाल देंगे। इससे क्या होगा, हमारा मटर बहुत अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। नहीं तो ये वाला मटर जल्दी पकता नहीं है। और इसके बाद इसको पकाने के लिए इसमें पानी डालेंगे हम। तो इतने में हम डेढ़ गिलास पानी डाल देंगे, जिससे कि अच्छी तरह से हमारा आलू और मटर अच्छी तरह से पक जाए। और अब इसमें ढक्कन लगाएँगे और ढक्कन लगा के हम इसमें चार सीटी आने तक मटर को पका लेंगे। तो ये देखिए ठंडा होने के बाद इसको चेक कर ले रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छी तरह से गल चुका है। तो ये हमारा मटर जो है ना वो तैयार हो गया है। तो मीठा सोडा दो पिंच ज़रूर डालिए, क्योंकि कई बार है होता है कि मटर हमारा नहीं पक पाता है। जब तक कि मटर हमारा अच्छी तरह गलेगा नहीं फिर चाट का मज़ा नहीं आएगा। फिर आलू मैशर से हम आलू को मैश कर लेंगे या अपने चम्मच से भी अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे, ताकि आलू और मटर एक समान हो जाए अच्छी तरह से। तो इस तरह से ये हमारा जो है मटर वाला जो पार्ट है वो बन के तैयार है। इसको साइड में रखेंगे, फिर बनाएँगे हरी चटनी। हरी चटनी के लिए हरा धनिया ले लेना है हमें, और धनिया के साथ हम लेंगे इसमें थोड़े से तीखापन के लिए हरी मिर्च, लहसुन, और इसमें हम लेंगे ये वाला जो सेव है ना नमकीन सेव, वो ले लेंगे। साथ में टेस्ट के अनुसार नमक लेना है हमें, और थोड़ा सा काला नमक भी ले लेंगे।
अब इसमें डालना है हमें एक नींबू का रस। हमारी चटनी को खट्टा बनाने के लिए आप या तो आमचूर का पाउडर या नींबू का रस ले लीजिए और साथ में थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसका फाइन सा चटनी बना करके हमें तैयार कर लेना है। तो इस तरह देखिए हमारा धनिया की चटनी जो है, हरी वाली चटनी बन के बिल्कुल अच्छी तरह से रेडी हो चुकी है। तो अब आते हैं हम आलू की टिकिया बनाने के लिए। तो यहाँ पाँच आलू है मीडियम साइज़ का और मैसर से हम आलू को मैश कर लेंगे। आलू मैश करने के बाद इसको हमें इसी से टिकिया बनानी है हमें, जो कि हमारे चाट को बहुत ही बेहतरीन बनाएगी। और समोसा बनाने में थोड़ा ज़्यादा झंझट है और आलू की टिक्कियाँ बहुत ही आसानी से आप बना सकते हो। तो आलू को अच्छी तरह से हाथ से भी चेक कर लेंगे, ज़्यादा बड़ा कोई आलू का टुकड़ा तो नहीं रह गया है तो उसे हम हाथों से क्रश कर लेंगे। अब इसमें हमें कुछ सामान डालना है, जैसे कि ये है फ्रेश हरा धनिया और हरी मिर्च डाल लेंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा प्याज। तो प्याज से बहुत अच्छा ही हमारा जो टिकिया है ना, उसका टेस्ट आएगा। और नमक डाल देंगे टेस्ट के अनुसार इसमें। और थोड़ा सा इसमें भी काला नमक डाल देंगे क्योंकि चाट है तो चाट मसाला और काला नमक तो पड़ेगा ही। और थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देंगे और इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर, जिससे हमारी टिकिया में एक अच्छा बाइंडिंग आ जाएगा। और इसके जगह पे आप चावल का थोड़ा सा आटा भी डाल सकते हैं, ना हो तो। और ना तो इसमें थोड़ा सा दो चम्मच ब्रेड क्रम्स भी डाल दीजिए, लेकिन कुछ तो डालना ही पड़ेगा इसमें, आलू डायरेक्ट हम नहीं बना सकते हैं। तो इस तरह से कॉर्नफ्लोर डाल करके इसे अच्छी तरह से हम आलू को मिक्स कर लेंगे। तो कॉर्नफ्लोर से हमारी टिकिया में बहुत ही अच्छा क्रंच आएगा। तो इस तरह से हाथ को थोड़ा साफ़ कर लेते हैं, फिर तेल लगा करके इसको इस टिकिया का शेप बना देंगे हम। तो इस तरह से हम टिकिया का आकार बना करके साइज़ बड़ा छोटा जैसा भी बनाना है तो इस तरह से हम आलू की टिकिया को बना करके रख लेंगे। और इसके बाद जब भी बनाना हो, देना हो तो गर्मा गर्म फ्राई कीजिए और चाट को पेश कीजिए। चाट के नाम सुन कर के सबों के मुँह में पानी आ जाता है, मेरे मुँह में भी पानी आता है भाई। और बाज़ार से तो लोग खाते ही हैं, घर में बनाइए और शुद्ध साफ़ सुथरा बनाइए और परिवार के साथ खाइए तो उसका भी एक अलग मज़ा होता है।
या कोई भी छोटी मोटी पार्टी कीजिए, बर्थडे कीजिए, उसमें भी आप इसको आलू टिकिया चाट बना सकते हैं। तो इस तरह से ये हमारा जो है आलू की टिक्की जो है वो बन के तैयार है। इसके बाद अब इसे चलते हैं, फ्राई करते हैं। तो स्ट्रीट साइड में तो बड़ा बड़ा तवा होता है और उस एक साथ पचासों पीस तैयार होता है हमारा आलू की टिक्की। लेकिन घर पे छोटा हम लोग का तवा होता है तो उसमें क्या करेंगे, एक बार में तीन बनाएँगे या चार बनाएँगे, लेकिन बनाएँगे बहुत बढ़िया। थोड़ी देर के बाद जब एक साइड पक जाए तो इसे हम पलट लेंगे। और ये गर्मा गर्म तो इसके साथ सिर्फ दही या चटनी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है आलू टिक्की भी। तो इस तरह से देखिए हमारा करारा जो टिक्की है बन के तैयार है। तो अब इसे हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे। इसके बाद फिर जो दूसरा सेकंड बैच है उसे भी हम बना लेंगे। और आलू टिक्की बना करके और रख लेना है। जब भी सर्व करना है तो उसे गर्मा गर्म ही सर्व कीजिए तो बहुत मज़ा आता है। अब मेरे पास चार है तो चारों को मैं इस तवे पे डाल करके इसे भी हम गोल्डन फ्राई कर लूँगी, सेलो फ्राई। तो ये टिकिया आप डायरेक्ट फ्राई भी कर सकते हैं, सेलो फ्राई भी कर सकते हैं, जैसा भी आपके ऊपर है। घर में आप कुछ भी कर सकते हैं। आजकल घर में सभी लोग के को तेल भी मना है, कम तेल खाना है, तो उस हिसाब से आप कम तेल में भी इसको बहुत ही अच्छा करारा सेक सकते हैं। तो ये मीडियम फ्लेम में हम इसे बना लेंगे। अब जब हमें चाट को सर्व करना है तो इसको थोड़ा और ज़्यादा क्रंची बनाएंगे हम। तो तवा पर थोड़ा सा तेल और डाल करके इसे हम अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे, जिस तरह से ये हल्का सा दबा देंगे। तो चम्मच से भी आप दबा सकते हैं, कोई भी भारी चीज़ से आप इसे दबा करके और तब सेकिए और, और भी करारा बहुत ही क्रिस्पी बनेगा ये हमारा। तो इसे प्रेस करने से क्या होगा कि जो सॉफ्टनेस है वो हो जाएगा, उसमें अच्छी तरह से क्रंच आ जाएगा। और जब भी सर्व करें तो गर्मा गर्म। तो इस तरह से देखिए हमारी आलू की टिक्की है ना, वो बहुत ही करारी लग रही है, देखने में भी आप लोग को लग रहा होगा।
तो इस तरह से अब हम सर्विंग प्लेट में डालेंगे। तो चलिए अब असेंबल करते हैं अपने चाट को। तो इस तरह से ये भी जो मटर है ना, इसे ज़रूर गर्म कर लीजिए, ये ठंडा बिल्कुल मत कीजिएगा। और बाज़ार में तो थोड़ा और पतला होता है, आप चाहे तो थोड़ा सा और इसे पतला भी बना सकते हैं। इसके बाद डालेंगे हम ग्रीन चटनी, इसके बाद डालेंगे इमली की चटनी, खट्टा मीठा तीखा, और उसके बाद प्याज डाल देंगे। साथ में भुना हुआ जीरा पाउडर ऐसे भी डाल देंगे, तो इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद लाल मिर्च पाउडर है, इसे भी डाल दीजिए। इसके जगह चिली फ्लेक्स भी आप यूज कर सकती हैं। और इसके बाद कुछ हरी मिर्च है, उसे भी कट करके डाल देंगे। साथ में थोड़ा सा काला नमक भी हम स्प्रिंकल कर देंगे। इसके बाद चाट मसाला जाएगा। तो चाट मसाला बिना तो हमारा चाट कंप्लीट होगा नहीं। और थोड़ा सा और ऊपर से आप चटनी वगैरह डाल दीजिए और ये नमकीन सेव है, इसे ऊपर से गार्निश कर लीजिए। इसका क्रंच है ना चाट में बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए इस तरह से हमारा चाट का प्लेट जो है तैयार हो चुका है ये खाने के लिए। और थोड़ा सा और ऊपर से चटनी डाल देंगे, इमली की चटनी। तो ये बिल्कुल तैयार है खाने के लिए, सर्व करने के लिए। आप लोग को कैसा ये चाट का रेसिपी लग रहा है दोस्तों? अगर आपको चाट का रेसिपी थोड़ा भी अच्छा लग रहा है तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे अगर नए हों तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।